मनुसे की देनिक जीवन के अंदर अक्सर एसे मुहावरों का प्रियोग होता रहता है जो बार-बार अनेक तरह की प्रिक्षाओं के अंदर पूछे जाते हैं और आज का हमारा मुहावरा है मिट्टी में मिलना यानि आज में इस वीडियो के अंदर मिट्टी में मिलना मुहावरे की अर्थ है और इस मुहावरे की वक्किम प्रियोग के बारे में जानेंगे तो वीडियो को पूरा देखें सबसे पहले हम जान लेते हैं कि मिट्टी में मिलना मुहावरे का अर्थ क्या होता है यानि इस मुहावरे का अर्थ होता है ब्रबाद होना दोस्तों आज के समय में लोगों के पास होने के लिए अपने धन के अलावा कुछ नहीं होता इस कारण से जब एसे अमीर लोगों के पास धन होता है पर किसी कारण से वह धन इस तरह से खतम हो जाता है कि उसके पास एक भी रुपया न रही इस तरह से जब उसके पास कुछ भी नहीं रहता तब वह ब्रबाद हो जाता है और ब्रबाद होने को ही मिट्टी में मिलना कहा जाता है यानि मिट्टी में मिलना मुहावरे का अर्थे ब्रबाद होना होता है और जहां पर ब्रबाद होने की बात होती है वहीं इस मुहावरे का वक्किम प्रियोग किया जाता है मिट्टी में मिलना मुहावरे का वक्किम प्रियोग पहला वक्किम प्रियोग मैंने तुम पर ब्रोशा करकर अपने सारे पेसे जुए में लगा दिये पर तुम्हारी हारने के कारण मैं तो पूरी तरह से मिट्टी में मिल गया दूसरा वाकिम परियोग नया काम शुरू करने के लिए मैंने अनेक लोगों से पेसे उधार ले लिए पर जब मेरे कारियाले में आग लग गई तो मैं मिट्टी में मिल गया तीसरा वाकिमपरियू, सेट ने रामलाल का गिर्वी रखा मकान अच्छे पेसे में बेच दिया जिसके कारण से रामलाल बिचारा मिट्टी में मिल गया चौत्था वाकिम्पर्योग, चोर ने धनपत के सारे रुपे चुरा लियें, जिसके कारण से उसके पेशे मिट्टी में मिल गए। पांचवावा किम्परियोग, स्याम और राम के बीच में फूट डाल रहे किसन को मैंने रंगे हातों पकड़ लिया जिसके कारण से किसन की सारी योजना मिट्टी में मिल गई चोर की एक छोटी सी गलती के कारणे चोर की सारी योजना को मिट्टी में मिलते देर नहीं लगी इस छोटे से लड़के ने सेट के ठगने की योजना को मिट्टी में मिला दिया आठुवा वक्यम प्रयोग परताब के पिता की गाउं में बहुत इज्जत थी पर परताब की एक गलती के कारणे उनकी बनी बनाई इज्जत मिट्टी में मिलगई। तो आप हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि अगले विविन तरह के वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके और आप अनेक तरह के मुहावरों की बारी में क्या नासिल कर सकें तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूले